राम राम दोस्तों, इस वक्त पश्चिमी उत्तर प्रदेश में काफ़ी माहौल गर्म है क्योंकि दस तारीख को चुनाव हुआ है। वैसे तो पूरे उत्तर प्रदेश में ही माहौल गर्म है, लेकिन जिस तरह से आज देश के गृह मंत्री ने कैराना में आकर डोर टू डोर कैंपेन किया, पर्चे बांटे कुछ घरों में, उससे एक बात तो साफ है कि bjp का पहला निशाना Jayant chaudhary ही है, rashtriyalokdal ही है। जाहिर सी बात है, bjp की एग्रेसिव स्ट्रेटजी ने दो हज़ार सत्रह और दो हज़ार उन्नीस में इस पार्टी को हाशिए पर धकेल चुकी है। इतना ज़्यादा हाशिए पर धकेल चुकी है कि इस पार्टी के पास खोने को कुछ बचा नहीं है और पार्टी अपने अस्तित्व की लड़ाई लड़ रही है। अगर यहाँ से पार्टी ना उभर पाई तो शायद Jayant chaudhary आगे राजनीति भी ना करे, वो राजनीति छोड़ दे और कोई बिजनेस करने लगे। वैसे तो वो संपन्न परिवार से आते हैं, वो राजनीति नहीं भी करेंगे तो उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला, लेकिन जो उनके अनुयायी हैं उनके पार्टी के, जो उनकी पार्टी को चाहते हैं, उनके लिए ये बेहद इम्पोर्टेंट चुनाव है। और यही कारण है आर एल डी के कार्यकर्ताओं ने, आर एल डी के चाहने वालों ने पूरा जोर लगा दिया है सोशल मीडिया से लेकर गांव-गांव तक, क्योंकि उनके दिमाग में एक बात है, वो एक बात जानते हैं कि किसानों का, मजदूरों का और ख़ास करके पश्चिमी उत्तर प्रदेश का अगर कोई भला कर सकता है तो वो Jayant chaudhary हैं। पश्चिमी उत्तर प्रदेश के गाँव में तो लोग कहते हैं कि हमारे लिए तो जो भाजपा है वही सपा है, वो सरकार में आ भी जाएंगे तो सिर्फ पूरब में काम करेंगे, हमारे इधर कोई काम नहीं करता। इसीलिए जो हमारे इधर की पार्टी है आर एल डी, वो सरकार में होनी चाहिए ताकि जो बजट है उसका कुछ हिस्सा इधर भी खर्च करवाए। यही कारण है कि बहुत बड़े लेवल पे आप आर एल डी के लिए सपोर्ट देख रहे हैं। यहाँ तक कि सोशल मीडिया पर पहली बार ऐसा हो रहा है कि आर एल डी के हैशटैग भी ट्रेंड कर रहे हैं। लेकिन इस वक्त Jayant chaudhary फंस चुके हैं, Jayant chaudhary फंस के रह गए हैं। दरअसल में पश्चिमी उत्तर प्रदेश में bjp का बहुत Aggressive campaign चलता है, इतना बाकी के उत्तर प्रदेश में वो Aggressive campaign नहीं करते, क्योंकि जो ध्रुवीकरण यहाँ से होना शुरू हो जाता है उसका असर पूरे पश्च पूरे उत्तर प्रदेश में जाता है। और यही कारण है bjp यहाँ पर कोई कसर नहीं छोड़ना चाहती। और इसमें सबसे बड़ी कड़ी होती है पहले जाट वर्सेस नॉन जाट, और फिर जो बचा हुआ जाट है उसमें से भी बीस तीस परसेंट bjp तोड़ के ले जाती है, ये कहकर कि जयंत ने कौन सा जाटों का ठेका लिया हुआ है। जयंत ये कहते रह जाते हैं कि मैं किसी एक जाति का नेता नहीं हूँ, मैं तो पूरे पश्चिमी उत्तर प्रदेश की बात करता हूँ, लेकिन कोई उनकी नहीं सुनता। लेकिन ऐसा माना जा रहा है पिछले पाँच सालों में जो खास करके प्रदेश का युवा नाराज़ है वो पश्चिमी उत्तर प्रदेश में Jayant chaudhary के पीछे खड़ा है। और यही कारण है कि जो bjp चाह रही है कि दो हज़ार सत्रह रिपीट हो जाए, वो पश्चिमी उत्तर प्रदेश में होना मुश्किल है। लेकिन टिकट बंटवारे पे ऐसे फंसे हुए हैं Jayant chaudhary की प्रचार नहीं कर पा रहे। और उनके सभी कार्यकर्ताओं का मानना है कि अगले दो तीन दिन के अंदर जयंत को बिल्कुल फ्री हो जाना चाहिए टिकट बंटवारों से। जितने टिकट हो गए हो गए, सही हुए गलत हुए ठीक है, वो सब सपोर्टर संभाल लेंगे, लेकिन अब जयंत को प्रचार में उतर जाना चाहिए। एक दिक्कत ये भी है कि रैलियां बंद है, डोर टू डोर में कितने लोगों को कवर कर पाएंगे Jayant chaudhary. ये सब वो बातें हैं जिनके उन्हें सवाल ढूंढने हैं और उनको एक एग्रेसिव प्रचार करना पड़ेगा, क्योंकि अगर एग्रेसिव प्रचार में Jayant chaudhary नहीं आए तो काफ़ी देर हो सकती है पार्टी के लिए भी और साथ ही साथ सपा गठबंधन के लिए भी। तो चलिए दोस्तों, मैं राहुल चौधरी, फिलहाल इस वीडियो के लिए इतना ही। आगे भी इसी तरह की देश दुनिया बॉलीवुड और खेल की तमाम अपडेट्स के लिए बने रहिए मेरे साथ। जय माता दी।